Welcome to ShuklaStudyPoint. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShuklaStudyPoint में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे ba 2nd semester 2023 की परीक्षाओं के लिए human geography के बारे में। आपको बता दूं कि Geography में जब आप ba 2nd semester में होते हैं, यानी ba 1st year के सेकंड सेमेस्टर में, तो आपको manav bhugol के बारे में पढ़ना होता है। human geography आपके पेपर का नाम होता है। तो manav bhugol से बनने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो होंगे आज के वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करने का प्रयास करेंगे। और उसी श्रृंखला में आपका एक टॉपिक आता है मानव प्रजातियों का। मानव प्रजाति के बारे में जो प्रश्न आपसे बन सकते हैं उन्हीं के बारे में हम चर्चा करने का प्रयास करेंगे। जो ह्यूमन रेसेस हैं उनके बारे में जानने का प्रयास करेंगे कि प्रजाति होती क्या है। सबसे पहले हम प्रजाति का अर्थ और परिभाषा समझेंगे, फिर उसके बाद में हम प्रजाति के जो विशेषताएं होती हैं विभिन्न प्रजातियों की, उन विशेषताओं को जानेंगे ताकि ये पता चल सके कि प्रजाति होती क्या है और प्रजातियों की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। फिर उसके बाद में जो आपसे प्रश्न पूछा जाता है, कुछ प्रजातियों को निर्धारण करने वाले या उनके निर्धारण को ध्यान में रखते हुए खासकर कुछ पॉइंट्स होते हैं, कुछ महत्वपूर्ण बातें होती हैं, उनको हम जानने का प्रयास करेंगे कि भाई जैसे कि बहुत सारे विद्वानों ने अलग-अलग तरीके से प्रजातियों को बांटा और विभिन्न प्रजातियों में विभेद करने का कई आधार बताया, तो उन तमाम चीज़ों के बारे में हम जानने का प्रयास करेंगे। तमाम प्रकार के बालों की बनावट के आधार पर हम जानेंगे, चमड़ी के रंग के आधार पर जानेंगे, शरीर के कद के हिसाब से जानेंगे, आँखों का रंग और उनका फटान कैसा है, होंठ का आकार कैसा है, सभी चीज़ों के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। ठीक है, विस्तार से जानेंगे। तो मानव प्रजाति से बनने वाले जो भी प्रश्न आपके होंगे, चाहे ऑब्जेक्टिव परीक्षा हो आपकी, चाहे लिखित परीक्षा हो, आप सभी तरीके की परीक्षाओं के लिए प्रिपेयर हो सकेंगे अगर आप इस वीडियो को अंत तक देखेंगे। एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं सभी लोग वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। चलिए, ये प्रश्न आपकी परीक्षा में हंड्रेड परसेंट आने वाला है। लगभग दस से पंद्रह नंबर आपका यहाँ से तैयार हो जाना है। तो आइए चर्चा करने का प्रयास करते हैं। प्रश्न कुछ इस प्रकार से आपसे दीर्घ उत्तरीय में बन सकता है। कैसे प्रश्न भाई, देखने का प्रयास करेंगे। चलिए, प्रश्न कुछ इस प्रकार से बनेगा कि मानव प्रजातियों के अभिलक्षण की विवेचना कीजिए, यानी describe the characteristics of racial types, ठीक है, अथवा या आर। दूसरा प्रश्न इसी के साथ ही पूछा जा सकता है, चाहे ये पूछा जाए चाहे ये पूछा जा सकता है कि मानव प्रजाति की परिभाषा दीजिए, इनके वर्गीकरण के अभिलक्षण क्या हैं उसको भी बताएं, यानी give the definitions of human race, what are the characteristics of this classification. तो पूरा विस्तार से हम जानने का प्रयास करेंगे जो भी प्रश्न में आपसे कह रहा है। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे प्रजातियों का क्या अर्थ होता है, प्रजाति का मीनिंग क्या होती है और definition क्या होती है एक रेस की। ओके, तो प्रजाति का अर्थ और परिभाषा आइए चर्चा करने का प्रयास करते हैं। जब भी आप अपने एग्जाम में कॉपी लिख रहे हो तो मैं बार-बार आपको समझाता हूं कि जैसे आपने लिखा प्रजाति का अर्थ और परिभाषाएं, तो इसकी मीनिंग आपको अंग्रेजी में भी पता होगी, तो आप अंग्रेजी में भी लिख सकते हैं नीचे meaning and definitions of race. इससे क्या होता है, थोड़ा इफेक्टिव होता है और आपकी कॉपी अन्य स्टूडेंट से थोड़ी अलग दिखेगी, तो एग्जामिनर आपको अच्छा नंबर देने का पूर्ण प्रयास करेगा। ठीक है, चले तो SHUKLA STUDY POINT के जितने भी बंधु हैं हमारे, हमारी बहनें हैं, हमारे छात्र छात्राएं हैं, सभी लोग जो है ऐसा ही करते हैं और इसीलिए उनके नंबर बहुत ही अच्छे आते हैं। चलिए, तो प्रजाति के बारे में अगर देखें तो वैज्ञानिक जो है एक मत नहीं है, अलग-अलग वैज्ञानिक, अलग-अलग विद्वान अपनी अपनी राय, अपने अपने विचार जो है प्रजातियों के बारे में बताते हैं, रखते हैं। कुछ इसके अंतर्गत समान गुण या गुण समूह वाले लोगों को शामिल करते हैं, तो कुछ एक ही भाषा बोलने वाले लोगों को एक प्रजाति कहते हैं। एक ही स्थान पर कई पीढ़ियों से निवास करने वाले लोगों को प्रजाति का स्वरूप बहुत सारे विद्वान मानते हैं। तो अलग-अलग तरीके से डिफाइन करते हैं विद्वान लोग प्रजातियों के बारे में या प्रजाति को। कुछ लोग प्रजाति को धर्म से संबंधित मानते हैं, जैसे कि यहूदी प्रजाति, मुस्लिम प्रजाति, ये सब एक प्रजाति हैं। तो बहुत सारे लोग धर्म को प्रजाति का दर्जा देते हैं। बहुत सारे लोग एक ही भाषा अगर कोई व्यक्ति बोलते हैं तो उनको प्रजाति कह देते हैं। बहुत सारे विद्वान एक ही स्थान पर रहने वाले कई पीढ़ियों से लगातार निवास करें उनको एक प्रजाति बोल देते हैं। और बहुत सारे लोग जो है समान गुण और गुण समूह वाले जितने भी लोग होते हैं, एक समान जिनका एक प्रकार से गुण है, प्रॉपर्टीज़ हैं, तो उसके हिसाब से प्रजाति के बारे में बता देते हैं। लेकिन इन सभी से इतर जो है आधुनिक वैज्ञानिकों ने अलग तरीके से उसको बताने का प्रयास किया, उसके बारे में जानने का प्रयास करेंगे। देखें, वैज्ञानिकों और मानवशास्त्रियों के अनुसार प्रजाति एक जैविकीय प्राणीशास्त्रीय अवधारणा है और इसके शारीरिक लक्षणों के आधार पर अगर देखें तो एक विशिष्ट समूह को प्रजाति हम कह सकते हैं या माना जा सकता है। ये शारीरिक लक्षण उस मानव समूह में वंशानुक्रम द्वारा पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होते हैं और इन पर पर्यावरण का दीर्घकालीन प्रभाव नहीं पड़ता। तो इस प्रकार से ये होती हैं प्रजातियां। अब कुछ विद्वानों ने प्रजातियों की परिभाषा अपने अपने हिसाब से दी है, उसको हम समझेंगे तो और थोड़ा सा क्लियर होगा कि प्रजाति आखिरकार होती क्या है। प्रोफेसर वाडल लीला ब्लास महोदय आते हैं, कहा था कि प्रोफेसर विडाल लीला ब्लास कहने लगे कि भैया कुछ नहीं, जितना अभी तक बहुत सारा मतभेद तू सब फैलाए रहे हो, आप सुन लियो, एक लिखित परिभाषा हम बोली थे। तो जब यह प्रकार से विडाल लीला ब्लास कहें तो तमाम विद्वान जे रहे शब्द आए इकट्ठा बे कहें कि हाँ ठीक है ब्लास महोदय, तू कहा कि का कहा चाहत हो। अच्छा, ये चीज़ें मैं आपको कहानी इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाए। तो ब्लास महोदय कहा लागे कि मानव प्रजाति का वर्गीकरण मानव शरीर की आकृति, मानव शरीर की आकृति कैसी, सबसे पहली बात आकृति पर फोकस करो। अभी तक विद्वान रूप रंग ये सब की बात नहीं कर रहे थे, गुणधर्मों की बात कर रहे थे, प्रॉपर्टीज की बात कर रहे थे, एक भाषा बोलने वाले समूह को प्रजाति बोल रहे थे, एक धर्म के लोगों को एक प्रकार से प्रजाति बोल रही थे। लेकिन जब बीडाल डेला ब्लास एक भूगोलवेत्ता होने के साथ साथ आता है और बड़े एक प्रकार से पुरजोर तरीके से अपनी बातों को रखता है कि नहीं, अभी तक जो तुम लोग कह रहे थे ये सब बकवास है, ये सब प्रजाति के लिए बिल्कुल गलत बात है।
विडाल डी ला ब्लास कहने लगे बड़ी गदगद वाणी में कि मानव प्रजाति का वर्गीकरण किस हिसाब से करना चाहिए, मानव शरीर की आकृति, मानव शरीर की आकृति कैसी है एवं शारीरिक लक्षण के आधार पर किया जाता है। बहुत बड़ी बात कह दी इन्होंने। और यही कारण है कि जब प्रोफेसर ब्लास इस प्रकार की वाणी कहते हैं और वहीं से आधुनिक विचारधारा का जन्म होता है और मानव प्रजातियों को उनके शारीरिक लक्षण और उनके कदकाठी यानी उनकी आकृति कैसी शरीर की, कितने लंबे हैं, कितने चौड़े हैं, माथा कैसा है, कपाल कैसा है, सारी चीज़ों पर फोकस होकर के और प्रजातियों का विभेद होने लगा। जैसे चाइना प्रजाति में आप देखते हैं मंगोलाइड प्रजाति छोटे कद के होते हैं, भारत के उनसे बड़े होते हैं। आप अफ्रीका, अफ्रीकन देशों में जाएंगे, बड़े बड़े क्रिस गेल को आपने देखा होगा, ठीक है, तो बड़े बड़े लोग आपको मिलेंगे, लंबे चौड़े एकदम से हट्टे कट्टे मुस्टंडे, काले काले एकदम से होंगे, रूप रंग उनका कैसा काला है, तो एक प्रजाति के हो गए। कुछ लोग बहुत गोरे होते हैं, कुछ लोग बहुत ज़्यादा एक प्रकार से कुछ पीले कलर के, जैसे कि चाइना वाले जो हैं वो गोरे नहीं हैं, वो पीले होते हैं, ठीक है। जैसे पीले पीले मेघा, मेघा देखा है कभी, बरसात आ गई है तो मेघा आप लोग अगर नहीं देखे हैं तो मेघा देख लीजिएगा, तो वैसे कुछ होते हैं, ठीक है। तो ये हो गए। तो प्रोफेसर ब्लास की अगर बात की जाए तो मानव प्रजाति का वर्गीकरण मानव शरीर की आकृति एवं शारीरिक लक्षणों के आधार पर किया जाता है। ये परिभाषा आप लोग याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत छोटी सी परिभाषा है। तब तक तुरंत ग्रिफिथ टेलर कहिन अरे ब्लास तू तो आगे निकल गयो भैया। तो ब्लास कहिन कि हाँ भैया निकल तो ज्ञान, कहिन तू निकलो तो हम रास्ता मिलिन गा है मैं, कहिन हाँ। तो ग्रिफिथ टेलर कहे लागे कि मानव प्रजाति नस्ल के प्रकट करती है, नस्ल के प्रकट करती हैं ना कि सभ्यता को। मतलब मानव प्रजाति जो होती है नस्ल को प्रकट करती हैं ना कि सभ्यता को। मतलब सभ्यता जो होती है वो प्रजाति प्रकट नहीं करती है। कल्चर जो होता है या एक सिविलाइजेशन जो होता है वो नहीं, वो नस्ल के रूप, नस्ल को प्रकट करती है। मानव प्रजाति नस्ल को प्रकट करती है ना कि सभ्यता को। ऐसा किसने कहा? ग्रिफिथ टेलर ने कहा। इन्होंने और एक चीज़ ऐड कर दी कि भाई नस्ल होती है मानव प्रजाति ना कि एक सभ्यता। सिविलाइजेशन को हम सभ्यता मतलब कि सिविलाइजेशन को हम प्रजाति नहीं बोल सकते हैं, ठीक है। ये बात हो गई। इसके बाद में अगर हम इन दोनों की परिभाषाओं को पढ़ें और भी विद्वानों के बारे में जो हमने पढ़ा, तो कुल मिलाकर के हम लोग कह सकते हैं एक सामान्य परिभाषा इसकी निकाल सकते हैं मानव प्रजाति की, कि प्रजाति व्यक्तियों का एक ऐसा समूह होता है जिसमें एक से शारीरिक लक्षणों का संयोग निश्चित रूप में पाया जाता है और जिसे अनुवांशिक शारीरिक लक्षणों के आधार पर पहचाना जा सकता है। जैसे चाइना का कोई व्यक्ति आप देखेंगे तो आप पहचान जाओगे, आप इंग्लैंड का व्यक्ति देखोगे तो आप पहचान जाओगे कि भाई ये इंग्लैंड का है, आप अमेरिका का व्यक्ति देखोगे तो आप पहचान जाओगे कि ये अमेरिका का है, आप अफ्रीके के, अफ्रीका के व्यक्ति को देखेंगे तो आप जान जाएंगे कि भाई ये अफ्रीकन व्यक्ति है, इंडिया के व्यक्ति को पहचान जाओगे कि भाई ये इंडिया का है। अच्छा, इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश के लगभग एक जैसे ही प्रतीत होते हैं, लेकिन फिर भी आप पहचान जाओगे।
ठीक है, तो इस प्रकार से ये सामान्य परिभाषा हो गई। अनुवांशिक शारीरिक लक्षणों के आधार पर हम पहचान सकते हैं कि ये कौन सी प्रजाति है। हालांकि देश के हिसाब से आप देखेंगे तो हो सकता है कि बांग्लादेश और यहाँ के आदमी एक सेम ही हो, लेकिन आप देखिएगा कि एक देश में भी कई प्रजातियाँ निवास करती हैं। ठीक है, तो अभी मैं प्रजातियों की विशेषताओं को बताऊंगा, फिर प्रजातियों का जब कैटेगराइजेशन करूंगा, कपाल सूचकांक का सूत्र बताऊंगा, कैसे निकाला जाता है, क्या क्या चीज़ें, सारी चीज़ें आपको बताने का प्रयास करूंगा, कौन सी प्रजाति कहां पर रहती है, सब कुछ आपको बताऊंगा। तो आप चलते हैं प्रजाति की विशेषताओं के बारे में। हम प्रजाति की विशेषताओं को जानने का प्रयास करते हैं, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ रेस। ओके, चलिए, प्रजाति की मुख्य विशेषताएं निम्न है। पहली विशेषता है कि प्रजाति जो है एक जैविकीय अवधारणा है। कैसी है? एक बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है। मानव प्रजाति या प्रजाति जो होती है वो बायोलॉजिकल है, शारीरिक है, यानी जैविकीय है, वो सभ्यता या सिविलाइज मतलब कि कल्चरल नहीं है वो। ठीक है, दूसरी बात, प्रजाति की अपनी विशेषताएं और शारीरिक लक्षण भी होते हैं जिनके आधार पर इनको अन्य प्रकृति से पृथक कर सकते हैं, जैसे रंग, सीधे बाल, पतले ओंठ, ये सब एक प्रकार से होते हैं इनके इनके आधार पर एक दूसरे प्रजातियों को हम अलग कर सकते हैं। तीसरा इनकी विशेषता ये होती है कि प्रजाति के शारीरिक लक्षण जो होते हैं पीढ़ी दर पीढ़ी वंशानुक्रम हस्तांतरित होते रहते हैं। मतलब वंशानुक्रमण की प्रक्रिया जो होती है कि भाई आपके पिता ये ऐसे थे, आप कुछ वैसे होंगे, फिर आपका बच्चा आपके जैसा होगा। इस प्रकार से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में भी ये शारीरिक लक्षण जो होते हैं वो हूबहू आपको देखने को मिलते हैं, या कुछ चेंजमेंट उसमें हो जाता है लेकिन वैसे ही दिखते हैं। चौथी विशेषता ये होती है कि प्रजातियों में आप देखते हैं इनके एक बड़े समूह होने चाहिए, प्रजातियों के एक बड़े समूह, जैसे कि चाइना के लोग या हो गए, या फिर ने, बहुत सारे लोग, आप चाइना के लोगों को देखिएगा और नेपाल के लोगों को देखिएगा, थोड़ा बहुत आपको अंतर ज़रूर मिलेगा। ठीक है, तो एक बड़े समूह होते हैं और इसीलिए इसे अफ्रीकन कंट्रीज़ के लोग जो हैं, कई कंट्रीज़ हैं अफ्रीका महाद्वीप में, लेकिन सबकी प्रजातियां लगभग आप देखेंगे तो एक सी आपको प्रतीत होंगी। आगे देखिए, प्रजाति निर्धारण करते समय ध्यान रखने योग्य बातें कुछ होती हैं। व्हील्स और हाइजर महोदय जो है इन बातों को बताते हैं। प्रजाति निर्धारण करते समय ध्यान में रखने योग्य मुख्य बातें निम्न प्रकार हैं। कौन कौन सी बातें हमको ध्यान रखना चाहिए प्रजातियों को निर्धारित करते समय कि कौन सी प्रजाति कहाँ की है। सबसे पहली बात, शारीरिक शारीरिक रचना की विशेषताएं या रक्त समूह या ब्लड ग्रुप जिसको कहते हैं, तो ब्लड ग्रुप इसका प्रमुख प्रजातीय मापदंड होता है। शारीरिक रचना की शरीर की रचना कैसी है, उसकी लंबा कद काठी कैसा है, ठीक है, रूप रंग कैसा है। इसके अलावा उसका ब्लड ग्रुप जो है आप देख करके पता लगा सकते हैं कि भाई प्रजाति ये कौन सी प्रजाति है। दूसरी बात, शारीरिक विभिन्नताओं को प्रजाति निर्धारण के समय ध्यान में रखा जाता है। शारीरिक भिन्नताएं जो होती हैं अलग-अलग तरीके से व्यक्ति अलग-अलग होता है। तीसरा, केवल एक लक्षण के आधार पर प्रजाति का निर्धारण नहीं होता है। ठीक है, कई लक्षण होते हैं। दूसरी बात, चौथी चौथी बात यह है कि एक प्रजाति के विशिष्ट शारीरिक लक्षणों की उपस्थिति एक समूह में होनी चाहिए, तभी एक प्रकार से वो एक प्रजाति कहलाएगी। तो एक प्रजाति के विशिष्ट शारीरिक लक्षणों की उपस्थिति एक समूह में भी आपको दिखनी चाहिए। पांचवी बात यह है कि प्रजाति का मापदंड प्रजनन प्रारूपों पर ही आधारित होना चाहिए। ये मुख्य रूप से पांच बातें हैं जो कि आपको ध्यान रखनी चाहिए किसी प्रजाति को निर्धारित करते समय या उसका निर्धारण करते समय। प्रजातियों का निर्धारण जो है निम्न दो प्रकार से हम लोग कर सकते हैं। पहला, बाह्य या ऊपरी शारीरिक लक्षण के हिसाब से, यानी एक्सटर्नल और सुपरफेशियल फिजिकल एक प्रकार से जो ट्रेट्स होते हैं उसके हिसाब से। दूसरा, आंतरिक कंकाल संरचनात्मक यानी कि इंटरनल स्केलेटल स्केलेटल जो है स्ट्रक्चरल, यानी कि जो आंतरिक कंकाल संरचनात्मक कंकाल है उसके हिसाब से, या एक बाहरी लक्षण जो होता है वो। तो सबसे पहले हम बाहरी लक्षण के हिसाब से देखेंगे प्रजातियों के बारे में कुछ चीज़ें होती हैं, जैसे कि पहला ए बाह्य लक्षण। बाह्य लक्षण यानी एक्सटर्नल फीचर्स जो होते हैं, जैसे कि त्वचा का रंग कैसा है, बालों की बनावट कैसी है, उनका कद कैसा है, ये सब। इसमें हम देखते हैं उनकी कद काठी कैसी है, ये तमाम प्रकार की चीज़ों को। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि भाई चमड़ी का रंग कैसे, कलर के हिसाब से त्वचा कैरोटीन अथवा हीमोग्लोबिन की मात्रा का अंतर होने पर त्वचा का रंग जो होता है काला हो सकता है, पीला होता है और लाल भी हो जाता है। विषुवत रेखा में आप देखिएगा, विषुवत रेखा में जो व्यक्ति रहते हैं वो काले होते हैं और जैसे जैसे आप ध्रुवों की ओर चलने लगेंगे त्वचा का रंग आपको सफ़ेद दिखता हुआ मिलेगा, यानी कि विषुवत रेखा पर लोग काले होते हैं। उसके ऊपर जैसे जैसे आप बढ़ेंगे त्वचा का रंग सफ़ेद होता जाएगा। त्वचा के आधार पर तीन प्रजातियां आपको दिखेंगी। पहला एक श्वेत प्रजाति होती है, यानी जो सफ़ेद कलर के एकदम से ऐसे इंग्लैंड के लोग जो हैं वो एकदम से उज्जर उज्जर होते हैं दूध जैसे। दूसरी होती है पीली प्रजाति, इससे मंगोलाइड प्रजाति, चाइना वाले लोग या नेपाल के कुछ लोग जो होते हैं वो। और तीसरी होती काली प्रजाति, ठीक है, जैसे कि कहाँ की प्रजाति भैया, जैसे कि अफ्रीकन कंट्रीज जो होती हैं, ठीक है, वहाँ पर। तो ये तीन प्रजातियाँ होती हैं चमड़ी के रंग के हिसाब से, ठीक है। अब देखिएगा इसमें जैसे कि नए जो होते हैं वो काले रंग के होते हैं। कौन से? नए प्रजाति जो है वो काले होते हैं। निग्रो चॉकलेट होते हैं। ऑस्ट्रेलियाइड जो होते हैं वो गहरे भूरे टाइप के होते हैं। जैतूनी तथा मंगोल जो होते हैं, जैतूनी और मंगोल पीले कलर के होते हैं, और या फिर गौर वर्ण जिसको कहते हैं गोरा एकदम से, वो होते हैं। तो इस प्रकार से ये त्वचा के रंग के हिसाब से कुछ प्रजाति मैंने बताई। देखिए नैग्रीहो जो प्रजाति हैं वो काले रंग के होते हैं एकदम से। निग्रो प्रजाति के लोग जो होते हैं वो एकदम से कैसे होते हैं, चॉकलेटी कलर टाइप के होते हैं, ठीक है, चॉकलेट टाइप के होते हैं। ऑस्ट्रेलिया के जो लोग होते हैं ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति के, वो गहरे भूरे कलर के होते हैं। जैतूनी तथा मंगोल जो होते हैं वो पीत कलर के होते हैं, ओके, मतलब भूरे और जैतूनी होते हैं ऑस्ट्रेलियाई जो प्रजाति के लोग होते हैं। और जो मंगोल होते हैं पीले कलर के होते हैं या फिर जो है गौर वर्ण के होते हैं। तो इस प्रकार से ये कई प्रजातियां हैं जो कि मैंने आपको बताई। आगे बढ़ते हैं, बालों की बनावट के हिसाब से हम प्रजातियों को देखते हैं कि भाई बहुत सारे लोगों के बालों के हिसाब से प्रजाति, देखिए बालों की बनावट के हिसाब से टेक्सचर ऑफ हेयर, इसके अनुसार तीन प्रजातियां मानी गई हैं। तीन प्रजातियां में कौन-कौन से, एक तो सीधे बाल वाले प्रजाति, ठीक है, सीधे बाल वाले एक प्रजाति। अब सीधे मोटे कड़े और लंबे बाल चीनी प्रजाति में आप देखते हैं, जैसे जो मंगोलाई लोग होते हैं, अमेजन नदी के किनारे रहने वाली जो प्रजातियां हैं या पूर्वी द्वीप समूह जो है वहाँ के निवासियों में आप देखिएगा सीधे सीधे बाल एकदम से पाए जाएंगे। दूसरे वे लोग होते हैं जैसे कि चिकने बाल हैं, घुंघराले बाल हैं, मुलायम हैं, पतले बाल हैं। ये खास करके यूरोप की कंट्रीज़ में, पश्चिमी एशिया में और उत्तरी अफ्रीका के निवासियों में आपको चिकने घुंघराले और मुलायम बाल और पतले बाल आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसके बाद में तीसरा जो टाइप का होता है वो होता है ऊन जैसे काले उलझे बाल होते हैं। ऊन जैसे काले उलझे जो बाल होते हैं वो निग्रो प्रजाति के होते हैं या निग्रेटास जो प्रजाति होती वहाँ के बाल जो होते हैं वो घने होते हैं और ऊन के जैसे होते हैं। क्रिस गेल का बाल आप लोगों ने देखा होगा कैसा उसका बाल है, तो सेम वैसे, ठीक है। वहीं अगला जो है देखिएगा, आप देखेंगे नए गृहों में बाल की ऊर्ध्व काट जो होती है पचास तथा मंगोल प्रजाति में अस्सी की होती है। अगला पॉइंट है काकेशियन जो प्रजाति है, काकेसाइड प्रजाति, उसमें बाल की आकृति लहरदार होती है, मंगोल प्रजाति में सीधी होती है और निग्रो में प्रजाति जो होती है उसमें छल्लेदार बाल होते हैं, घुंघराले टाइप के। मंगोलों के बाल सीधे होते हैं, ठीक है, जबकि काकेसाइड प्रजाति होती है उनके बाल लहरदार होते हैं और निग्रो प्रजाति में छल्लेदार बाल होते हैं। ये सब ध्यान रखेंगे। तीसरा जो होता है वो होता है शरीर के कद के हिसाब से हम कैटेगराइज करते हैं, जन मतलब कि प्रजातियों के बारे में बताते हैं। हाइट ऑफ बॉडी कि कितने लंबे कितने छोटे होते हैं। देखिए का पिग्मी जाति के लोगों का जो कद होता है एक सौ अड़तालीस सेंटीमीटर से कम नाटा होता है, मतलब एक सौ अड़तालीस सेंटीमीटर के आसपास तक जो है होता है पिग्मी जाति के लोगों का। और जो दूसरा कद है वो है मध्यम कद, मतलब ये नाटे लोग होते हैं पिग्मी जाति के लोग, ठीक है, मतलब छोटे होते हैं। मध्यम कद एक सौ उनसठ सेंटीमीटर से एक सौ चौंसठ सेंटीमीटर के तक होता है। रूसी लोग जो होते हैं वो इतने मध्यम कद के होते हैं। किर्गीज या मलेशियन जनजाति जो है, मलेशियन, किर्गीज जनजाति और रूसी जनजाति, ये सब जनजातियाँ मध्यम कद की हैं, एक सौ उनसठ से लेकर के एक सौ चौंसठ सेंटीमीटर लंबे होते हैं। तीसरी जो होते हैं लंबे कद वाले, एक सौ उनहत्तर से लेकर के एक सौ बहत्तर जिनकी हाइट होती सेंटीमीटर, वो ऑस्ट्रेलियाई द्रविड़ प्रजाति जो होती है भूमध्य सागरीय लोगों में आपको देखने को मिलेगा। ऑस्ट्रेलियाई, ऑस्ट्रेलिया मतलब जो ऑस्ट्रेलिया के होते हैं और द्रविड़ माने जो भारतीय दक्षिण इलाका है वहाँ के लोग, ठीक है।
घा यानी शरीर के लंबे में आप देखेंगे तो बहुत लंबा कद होता है निग्रोइड प्रजाति का, जैसे क्रिस गेल वगैरह जहाँ से आते हैं अफ्रीकन कंट्रीज में, ठीक है। अफगान लोग जो होते हैं, अफगानी, अफगानी घोड़े भी बड़े बड़े होते हैं, आप लोगों ने देखा होगा। मनुष्य भी वहाँ के बड़े होते हैं, अफगान के लोग जो बड़े बड़े सरदार पहले आप देखते थे, मोहम्मद गजनबी वगैरह, ठीक है। इंग्लैंड के लोग भी एक प्रकार से लंबे होते हैं। तो ये सब एक प्रकार से आप देखिएगा ये बहुत लंबे कद वाले होते हैं। तो ये शरीर मतलब शरीर के कद के हिसाब से देखें तो ये चार टाइप के जो है लोग आपके शरीर मतलब कि संसार में आपको मिलेंगे। इसके बाद में कुछ कैटेगराइजेशन हुआ है मुख की आकृति के हिसाब से कि भाई उनका मुंह कैसा है, फेशियल स्ट्रक्चर उनका कैसा है। जैसे चौड़े मुख वाले जो लोग हैं 25 सेंटीमीटर से कम, मध्यम मुख वाले वाले को प-, 85 से 98 सेंटीमीटर तथा लंबे मुख वाले लोगों की लगभग 98 सेंटीमीटर मापी गई है एक प्रकार से उनकी आकृति। तो ये एक प्रकार से कई तीन टाइप के लोग मिले हैं, एक तो 85 सेंटीमीटर वाले, एक 80 से मतलब एक 85 से 98 सेंटीमीटर वाले, और एक जो मिले हैं वो 98 सेंटीमीटर लंबे मुंह वाले मिले हैं। तो इस प्रकार से मुख की आकृति के हिसाब से प्रजातियों को हम बांट सकते हैं। पांचवा जो कैटेगराइजेशन हुआ है वो है आंखों का रंग और फटान, यानी कि आई कलर के हिसाब से आंखों का रंग। उत्तरी यूरोप के निवासियों की आंखें जो होती हैं नीली और सुनहले बाल होते हैं उसके ऊपर। मध्य यूरोप की जो ज-, जनजाति मतलब जो प्रजातियां होती हैं उनकी भूरी कलर की एक प्रकार से आंखें होती हैं। काकेशियन जाति जो है या प्रजाति जो है उसके अतिरिक्त समस्त मानव प्रजातियों की आंखें जो होती हैं काली होती हैं। मंगोलाइड प्रजाति के जो लोग होते हैं चाइना वगैरह के, उनके नेत्र तिरछे होते हैं, क्षैतिजाकार और फटान आंखें यूरोप के लोगों की आपको दिखेंगी। भारत में आपको फटान आंखें दिखेंगी, उत्तरी अफ्रीका में इस प्रकार की आंखें आपको मिलेंगी। तो ये हो गई आंखों के रंग के हिसाब से। छठा होता है होंठ के आ-, आकार की, मतलब स्ट्रक्चर ऑफ लिप्स के हिसाब से हम बांटते हैं, ठीक है। बाहरी जो आवरण होता है, बाहरी जो एक प्रकार से स्ट्रक्चर, अभी बाहरी ही चल रहे हो। मैंने आपको बताया था प्रजातियों का निर्धारण जो होता है दो प्रकार से हम करते हैं, एक होता है बाह्य या ऊपरी शारीरिक लक्षण, एक होता है आंतरिक कंकाल संरचनात्मक। तो अभी हम लोग बाह्य या ऊपरी शारीरिक लक्षण के बारे में बता रहे हैं। ऊँट का आकार, पश्चिमी अफ्रीका के लोगों के आप ऊँट देखिएगा तो ऊँट जो होते हैं मोटे होते हैं और फूले हुए बाहर की ओर उल्टे होते हैं। आप देखिएगा क्रिस गेल हो गए, मैं क्रिस गेल तो एक मैं उसी को देखा हूँ, बॉबी लेस्ले आप देखते हैं वो लड़ता है कुश्ती उश्ती, वो तो अलग का है खैर, लेकिन आप देखिए अभी एक कोमास आया है, तो ऐसे प्रजाति के लोग, अब इनके ऊँट वगैरह देखिए कितने लंबे लंबे मोटे मोटे बाहर की ओर लटके होते हैं। वो अधिकतर प्रजातियों के ऊँट जो होते हैं छोटे होते हैं, पतले होते हैं और झुके हुए होते हैं। जबकि अफ्रीकन प्रजाति के जो लोग जो होते हैं पश्चिमी अफ्रीका में लोग, उनके ऊँट मोटे होते हैं और फूले हुए होते हैं और इस, इस कारण से बाहर की ओर लटके भी हुए होते हैं। अब हम समझेंगे आंतरिक लक्षण, ठीक है। तो ये हो गया बाहरी लक्षण। आंतरिक लक्षण की बात की जाए, इंटरनल जो फीचर्स होते हैं उनमें पहला सिर का कपाल सूचकांक, सिर का जो एक प्रकार से जो हड्डी वाला ढांचा होता है, कपाल सूचकांक जो होता है, उसको निकालने का सूत्र होता है। क्या सूत्र होता है भैया, सूत्र क्या होता है, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। देखिए ये सूत्र आपके स्क्रीन पर आ चुका है। सूत्र है ये, सूत्र होता है कपाल सूचकांक निकालने का कि सिर की चौड़ाई कितनी है और सिर की लंबाई कितनी है और गुणे सौ कर दो। मान लेते हैं आपके सिर की जो चौड़ाई है वो कितनी है, सिर की चौड़ाई आपकी है पंद्रह सेंटीमीटर। मान लेते हैं कि अगर आपके सिर की चौड़ाई है मतलब पंद्रह सेंटीमीटर मतलब पाँच सेंटीमीटर सिर की चौड़ाई है और सिर की लंबाई जो है दस सेंटीमीटर है, गुणे आप सौ कर देंगे तो कितना निकलेगा, पाँच एकम पाँच, पाँच दूना दस और दो पंचे यानी पचास। आपका निकला क्या, सिर सूचकांक या कपाल सूचकांक पचास निकला। तो पचहत्तर से कम जिसका होगा, इनके लंबे सिर, लंबे सिर के जो होंगे पचास से कम। सिर का सूचकांक अगर पचहत्तर से कम निकला या एक प्रकार से पचहत्तर से कम हुआ तो आप जान लीजिए कि ये लंबे सिर का एक प्रकार से उदाहरण है। दूसरा, पचहत्तर से अगर अस्सी के बीच में निकलता है तो मध्य सिर का व्यक्ति है, और अस्सी से अधिक अगर निकलता है तो वो लघु सिर यानी उसका सिर छोटा है। तो इस प्रकार से कपाल सूचकांक जो है आप निकाल सकते हैं, ठीक है। ऐसे आप देखिएगा जैसे जावा मानव हो गए, जावा मानव, पेकिंग मानव, इन सभी का नाम आप लोगों ने सुना होगा। तो जावा मानव जो हुआ करते थे पहले हम लोगों के पूर्वज, जावा मानव, इसके अलावा रोडेशियन मानव, नीग्रो वाले जो प्रजाति होती है, निग्रो, निग्रोइड प्रजाति, एस्किमो जो जनजाति है, उन सभी के लंबे सिर होते हैं। और आप देखिएगा जो है मेडिटेरियन, नार्डिक, ये जो जनजाति होती है इनके सिर मध्यम होते हैं, जबकि तुर्क, मंगोल, इन सभी के सिर जो होते हैं वो छोटे होते हैं। आप देखिए चाइना के लोगों का सिर जो होता है छोटा छोटा होता है। तो इस प्रकार से ये हो गए कुछ सिर के हिसाब से। दूसरा होता है नाच, नाक सूचकांक, ठीक है, नेसल इंडेक्स। नाक सूचकांक के हिसाब से देखें तो आकार इधर लिखा हुआ, नाप ये है और प्रजाति ये है। जैसे चौड़ी नाक वाले आपको पचासी सेंटर सेंटीमीटर से अधिक एक प्रकार से आपको मिलेंगे। निग्रोइड प्रजाति पृथ्वी पर आप देखिएगा निग्रोइड प्रजाति, आप खास करके आप देखिएगा मरुस्थल में निवास करने वाली जो जो प्रजातियां होती हैं वो चौड़ी नाक वाली होती हैं। मध्यम नाक वाली पचहत्तर से पचासी परसेंट के आसपास हैं। मंगोलियन प्रजाति और मतलब खास करके जो रूस का साइबेरिया वाला इलाका पड़ता है, ठीक है, रूस का जो भाग एशिया में पड़ता है उसको साइबेरियन भाग कहा जाता है, तो वहाँ पर आपको मध्यम नाक वाले व्यक्ति मिलेंगे। और तीसरी होती है पतली नाक, सत्तर परसेंट से कम लोग जो है लगभग यहाँ पर आपको दिखेंगे। काकेशियन प्रजाति खास करके उष्णकटिबंध वाले जो इलाका होता है, काकेसाइड प्रजाति में जैसे कि जो अफ्रीकन प्रजाति के लोग होते हैं वो सब आते हैं उष्णकटिबंध के विषुवत रेखा के आसपास के एरिया के लोग, ठीक है। तो सत्तर से कम यानी इनकी पतली नाक होती है, ओके।
जो अगला है आपका वो होता है जबड़ों का फैलाव कितने प्रकार का, मतलब जबड़े के फैलाव के हिसाब से हम आंतरिक जो संरचना होती है या आंतरिक कंकाल संरचनात्मक तरीके से हम लोग क्या करते हैं, प्रजातियों का निर्धारण करते हैं। जबड़ों का फैलाव कैसे है, जैसे निग्रो जो प्रजाति है उसके जबड़े का जो आकार होता है, फैलाव होता है, आगे बढ़े हुए जबड़े होते हैं निग्रो प्रजाति के, जबकि जो मंगोलियन प्रजाति वाले होते हैं उनके जबड़े जो होते हैं मध्यम होते हैं, मीडियम होते हैं। काकेसाइड जो प्रजाति होती है, काकेशियन प्रजाति, वो कम आगे निकले हुए उनके जबड़े जो होते हैं वो कम आगे निकले हुए जबड़े होते हैं, ठीक है, ये हो गए। इसी बात को लेकर के जी टायलर महोदय कहते हैं, जी टायलर के अनुसार जी टायलर कहते हैं कि मानव प्रजाति नस्ल को प्रकट करती है, ना कि सभ्यता को प्रकट करती है। ये बात इसी पर एक प्रकार से उन्होंने भी कह दी, किसने, जी टेलर ने। जी टेलर की बात मैंने बताई थी क्या, ग्रिफिथ टेलर, उन्होंने क्या कहा था, प्रजाति, मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि भाई मानव प्रजाति नस्ल को प्रकट करती है, ना कि मानव सभ्यता को, ठीक है। डॉक्टर मजूमदार कहते हैं कि यदि व्यक्तियों के एक समूह को समान शारीरिक लक्षणों के आधार पर अन्य मानवीय समूहों से पृथक पहचाना जा सके, चाहे वह जैविकी समूह के सदस्य कितने ही बिखरे क्यों ना हो, वह एक प्रजाति होती है, ऐसा बताया डॉक्टर मजूमदार ने। तो इन सभी परिभाषाओं को अगर हम देखेंगे तो कह सकते हैं कि भाई प्रजाति में उन मानवीय समूहों को सम्मिलित किया जाता है जो अन्य मानवीय समूहों से वंशानुक्रम की दृष्टि से जैव शारीरिक भिन्नता रखते हैं। दूसरी बात, प्रजाति का किसी राष्ट्र या क्षेत्र से प्रत्यक्ष संबंध नहीं होता है। तीसरी बात, प्रजाति में वंशानुक्रम के द्वारा जैव शारीरिक गुण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक, मतलब दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित होते रहते हैं, ठीक है। तो जैसे विचार और ज्ञान हस्तांतरित होते हैं, वैसे एक शारीरिक लक्षण भी जो होते हैं वो एक प्रकार से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में हस्तांतरित होते रहते हैं। प्रजातियों का हम वर्गीकरण देखेंगे, अलग-अलग विद्वानों ने अपने अपने हिसाब से प्रजातियों का क्लासिफिकेशन किया है। प्रजातियों का वर्गीकरण यानी क्लासिफिकेशन ऑफ रेसेस, ओके, समझने का प्रयास करते हैं, बड़े ही आसानी से हम लोग समझेंगे। देखिए, प्रजातियों के वर्गीकरण की अगर बात की जाए तो प्रजातियों का वर्गीकरण प्रस्तुत करने वाले निम्नलिखित मानव शास्त्री हैं। देखिए, जैसे कि ब्लू मैन बेंच महोदय मानव शास्त्री हैं, इन्होंने 1806 ईस्वी में त्वचा के रंग के हिसाब से बालों के आकार और चेहरे और खोपड़ी के आकार पर प्रजातियों को निम्नलिखित पांच भागों में वर्गीकृत करा। पांच, विश्व की पांच प्रजातियों के बारे में बताया कि विश्व में पांच प्रजातियां निवास करती। पहला काकेशियन प्रजाति, दूसरा मंगोलियन प्रजाति, तीसरा अमेरिकन इंडियंस प्रजाति, तीस चौथा इथोपियन प्रजाति और पांचवा मलायन प्रजाति। ये पांच प्रकार की प्रजातियां होती हैं। 1806 ईस्वी में ब्लूमैन बेंच महोदय ने तमाम चीज़ों को पढ़ा, अध्ययन किया प्रजातियों पर। उसके बाद में त्वचा के रंग के हिसाब को, त्वचा के रंग को देखा, बालों के आकार और चेहरा और खोपड़ी के आकार, इन सभी को ध्यान में रख करके उन्होंने पांच प्रजातियों को बताया। कौन-कौन सी मैंने आपको बता दिया, Caucasian, Mongolian, American Indians, Ethiopian और मलायन, ठीक है। इसके बाद में आते हैं हक्सले महोदय उन्नीस अठारह सौ सत्तर में। हक्सले महोदय कहते हैं कि बालों और त्वचा के रंग के आधार पर उन्होंने विश्व की प्रजातियों को पांच भागों में उन्होंने उन्होंने भी पांच भागों में बांटा। किसने? हक्सले महोदय ने। उन्होंने कहा कि पहली प्रजाति है ऑस्ट्रेलियाइड, फिर उसके बाद निग्रो निग्रोइड प्रजाति, तीसरी मंगोलाइड, चौथी सैंथोक्राइड प्रजाति और पांचवी है मैलेनक्राइड प्रजाति। तो ये पांच प्रजातियां हक्सले महोदय ने अठारह सत्तर में बताई। इसके बाद में जो है हावेले महोदय आते हैं। हावेले महोदय ने त्वचा के रंग के हिसाब से बाल, आँख, कद, जबड़ा, ललाट और ठोड़ी और ओठ के आधार पर विश्व की प्रजातियों को निम्नलिखित वर्गों में विभाजित किया है। कई वर्गों में, जैसे कि आप देखिएगा ये जो है तीन वर्गों में, पहला है काकेसाइड वर्ग, दूसरा है मंगोलाइड वर्ग और तीसरा है निग्रोइड वर्ग। जो काकेसाइड वर्ग है इसकी अगर बात की जाए तो काकेसाइड वर्ग में आप देखिएगा नार्डिक जनजाति, मेडिटेरेनियन जनजाति और अल्पाइन जनजाति, ये तीन जनजातियाँ काकेसाइड प्रजाति की मानी जाती हैं। मतलब ये सब प्रजातियाँ हैं लेकिन इसके एक उपवर्ग हैं। मंगोलाइड प्रजाति में एशियाटिक प्रजाति, मेसिएनिक प्रजाति और अमेरिकन इंडियंस, ये मंगोलाइड में आ जाती हैं। निग्रोइड प्रजाति में अफ्रीकन वाले और ओसिएनिक और निग्रिटी, ये सब निग्रोइड में आ जाते हैं। तो ये तीन वर्गों में बांटा जो है किसने? हावेले महोदय ने। इसके बाद में नाम आता है इलियट स्मिथ का। इलियट स्मिथ महोदय जो है उन्होंने प्रजातियों को चार भागों में बांटा है। पहली प्रजाति है काकेशियन प्रजाति, और काकेशियन प्रजाति में इसमें नार्डिक, अल्पाइन और मेडिटेरेनियन प्रजाति को सम्मिलित किया गया है। ठीक है, दूसरी प्रजाति इन्होंने बताई मंगोल, तीसरी निग्रो और चौथी ऑस्ट्रेलियन। ये एक प्रकार से चार प्रजाति बताई इलियट स्मिथ ने। इसके बाद में आते हैं हेडन महोदय। हेडन महोदय ने मानव प्रजातियाँ तीन प्रकार की बताई हैं। पहला है उलोट्रिची प्रजाति, छल्लेदार बालों वाली इस प्रजाति के बालों को ऊर्ध्व काट 40 से 50 सेंटीमीटर तक होता है। तो इन्होंने बालों को एक प्रकार से आधार बना करके बांटा हेडन महोदय ने। पहली जनजाति है उलोट्रिची जनजाति, दूसरी है कीमोट्रिची जनजाति, इनके बाल लहरदार होते हैं और इस प्रजाति के बालों की ऊर्ध्व काट जो होती है वो 60 से लेकर के 70 तक होती है। इसके बाद में तीसरी जो प्रजाति है वो है लियोट्रिची प्रजाति, सीधे बालों वाली प्रजाति है ये। ठीक है, उनके बालों की ऊर्ध्वकाट जो होती है लगभग 80 से 80 के आसपास होती है। तो इस प्रकार से हेडन महोदय ने मानव प्रजातियों को इन तीन प्रकार से बांटा है। इसके बाद में आते हैं डिक्सन महोदय। डिक्सन महोदय कहते हैं कि आठ टाइप की प्रजातियां हैं संसार में। पहली है प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति, दूसरी है प्रोटो निग्रोइड प्रजाति, तीसरी है मेडिटेरियन प्रजाति, चौथी है कैस्पियन प्रजाति, पांचवी है मंगोलाइड प्रजाति, छठवीं है निग्रेटो प्रजाति और सातवीं है यूराल अल्पाइन प्रजाति। यूराल और अल्पाइन पर्वत हैं, यूराल पर्वत यूरोप में है, अल्पाइन पर्वत आप देखते हैं तो ये भी एक प्रकार से सब यूरोपियन पर्वत ही हैं। तो यूरोप और अल्पाइन प्रजाति और आठवां है अल्पाइन प्रजाति। तो एक प्रकार से ये डिक्सन महोदय ने आठ वर्ग बताए और उनका विभाजन जो है खोपड़ी की लंबाई के आधार पर था। ठीक है, डिक्सन महोदय ने किस हिसाब से बताया? उन्होंने खोपड़ी की लंबाई को नापा और अलग-अलग प्रजातियों की लंबाई जो है अलग-अलग निकली और इसी हिसाब से उन्होंने आठ प्रकार की प्रजातियों के बारे में बताया। ठीक है, इसके बाद में आते हैं क्रोबर महोदय। क्रोबर महोदय की अगर बात की जाए तो क्रोबर महोदय ने विभिन्न शारीरिक विशेषताओं के आधार पर मानव प्रजातियों को चार भागों में बांटा है। पहली प्रजाति है काकेशियन प्रजाति, ठीक है। पहली प्रजाति कौन सी भाई? काकेशियन प्रजाति। काकेशियन प्रजाति की अगर बात की जाए तो इसमें नॉर्डिक, एल्पाइन, मेडिटेरेनियन और हिंदू, जो हिंदू लोग रहते हैं भारत में, वो सब काकेशियन प्रजाति में आते हैं, ठीक है। मंगोलाइड प्रजाति में कोबर महोदय कहते हैं कि मंगोलियन, मलेशियन और अमेरिकन इंडियंस जो होते हैं मंगोलाइड प्रजाति में आते हैं। तीसरा बताया निग्रोइड प्रजाति। निग्रोइड प्रजाति में निग्रो और मिलेनेशियन, काले पिग्मी और बुशमैन जनजाति जो होती हैं ये सब जो है आ जाती हैं। और विवादपूर्ण जब प्रजाति, इन्होंने एक चौथी प्रजाति बताई विवादपूर्ण प्रजाति, जैसे ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति, इंडो ऑस्ट्रेलियन और पोलिनेशियन प्रजाति, ये एक प्रकार से विवादपूर्ण जनजाति। तो इस प्रकार से क्रोबर ने शारीरिक विशेषताओं के आधार पर मानव प्रजातियों को चार भागों में या चार वर्गों में विभाजित किया। इसके बाद में अच्छा, ये पोलिनेशियन के बाद में एनू जो जनजाति वो भी एक प्रकार से विवादपूर्ण प्रजातियों में ही शामिल है। इसके बाद में ग्रिफिथ टेलर महोदय आते हैं, उन्होंने बालों की बनावट, खोपड़ी सूचकांक और अन्य शारीरिक विशेषताओं के आधार पर विश्व की सात प्रजातियां मानी हैं जो कि निम्नलिखित हैं, ठीक है। ग्रिफिथ टेलर ने पहली जनजाति बताई निग्रीटो। निग्रीटो जनजाति की बात की जाए तो निग्रीटो जनजाति का जो सिर होता है वो बहुत पतला होता है और वर्तमान में कुछ एकांत व दूरस्थ क्षेत्रों में सीमित रह गई है निग्रेटो जनजाति। और इन प्रजाति की शारीरिक विशेषताएं जो होती हैं, जैसे कि इनके त्वचा का रंग जो होता है चॉकलेटी से काला भी हो सकता है। शरीर का जो कद होता है 140 से लेकर के एक सौ अट्ठावन के बीच में होता है। इनकी नाक चपटी होती है निग्रीटो लोगों की, बाल घने होते हैं और छल्लेदार होते हैं, जबड़ा आगे की ओर निकला हुआ होता है और सिर बहुत पतला होता है इनका, निग्रोटो प्रजाति का। इसके बाद में आते हैं निग्रो। निग्रो की बात की जाए तो इनका सिर जो होता है निग्रो प्रजाति का वो लंबा होता है और इस प्रजाति की शारीरिक विशेषताएं निम्नलिखित हैं, जैसे कि त्वचा का रंग इनके काला होता है, निग्रो प्रजाति के त्वचा का रंग काला होता है, कद एक सौ बहत्तर सेंटीमीटर से लंबे होते हैं, अधिक होते हैं, नाक चौड़ी और चपटी होती है, बाल लंबे और घुंघराले होते हैं, जबड़ा आगे की ओर निकला हुआ होता है, खोपड़ी का सूचकांक सत्तर से बहत्तर के आसपास तक होता है। ये नीग्रो का शारीरिक लक्षण है। इसके बाद में आता है ऑस्ट्रेलियन प्रजाति। ऑस्ट्रेलियन प्रजाति की अगर बात की जाए तो ऑस्ट्रेलियाइड प्रजाति जो है इसका सिर जो होता है लंबा होता है और उभरा हुआ होता है। प्रमुख शारीरिक विशेषताएं जो है इसकी ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति की वो यहाँ पर हैं, मैं आपको बता रहा हूँ उसको, जैसे कि त्वचा का रंग जो होता है हल्का पीला होता है ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति का, कत्थई तथा गहरा काला भी हो सकता है। शरीर का कद जो होता है वो एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर से लेकर के मतलब एक सौ उनसठ से एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर तक होता है। नाक साधारण होता है, इनकी चौड़ाई जो होती है वो भी साधारण होती है, मतलब कि नाक की साधारण चौड़ाई होती है। बाल ऊन के समान घुंघराले होते हैं ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति के। जबड़ा जो होता है कुछ आगे की ओर जो है निकला हुआ होता है। ये होती है एक प्रकार से आपकी ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति, ठीक है। इसके बाद में आती है भूमध्य सागरीय प्रजाति। भूमध्य सागरीय प्रजाति की अगर बात की जाए तो इस प्रजाति की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। कौन कौन सी? जैसे भूमध्य सागरीय प्रजाति का जो त्वचा का रंग होता है हल्का भूरा से लेकर के श्वेत वर्ण तक, मतलब कि ये एक प्रकार से सफ़ेद कलर के होते हैं भूमध्य सागरीय लोग, हल्का इनका भूरा रंग होता है और सफ़ेद कलर के होते हैं। शरीर का जो कद होता है 160 से 170 सेंटीमीटर तक होता है। नाक मझली तथा लंबी होती है, बाल घुंघराले होते हैं, जबड़ा जो होता है कुछ आगे की आगे की ओर निकला हुआ होता है। खोपड़ी का सूचकांक जो है चौहत्तर से सतहत्तर के आसपास होता है। ये सब भूमध्य सागरीय प्रजाति के विशेषताएं हैं। इसके बाद में है जो है पांचवी प्रजाति जो है वो है नार्डिक प्रजाति, ठीक है। नार्डिक प्रजाति की बात की जाए तो मध्यम सिर रखने वाली प्रजाति है ये। इसका सिर जो होता है मध्यम होता है। किसका भाई? किसका? नार्डिक लोगों का जो सिर होता है वो कैसा होता है? सिर जो होता है मध्यम होता है। और अगर बात की जाए इनका सिर कैसा होता है? सिर जो होता है मध्यम होता है और, और ख़ास करके ये हल्के भूरे और श्वेत रंग की त्वचा इनकी होती है। शरीर का कद जो होता है 156 सेंटीमीटर से लेकर के 168 सेंटीमीटर के आसपास होता है। नाक इनकी लंबी होती है और गरुड़वत होती है, गरुड़ के समान, जैसे कि गरुड़ आपने देखा होगा, ठीक है। गरुड़ आपने अगर नहीं देखा है तो एक प्रकार से आप लोग देखिएगा, जब मूवी आप मतलब कि महाभारत सॉरी रामायण आप लोगों ने देखा होगा तो उसमें आपने गरुड़ को देखा होगा, जब हनुमान जी लक्ष्मण को और भगवान श्री रामचंद्र जी को जब नाग फांस बांधा गया था तो उस समय गरुड़ को लेकर हनुमान जी आए थे और नाग फांस को मतलब नागों को उन्होंने काटा था अपनी टोंड से, तो उनकी नाक जो होती है ऐसे टेढ़ऊ होती है, मतलब एकदम से ऐसे टाइप की होती है, तो वो ठीक है। बाल जो होते हैं इनके वो लहरियारदार होते हैं, ठीक है, और जबड़ा चपटा होता है। खोपड़ी का सूचकांक छिहत्तर से बयासी के आसपास होता है, ठीक है। इसके बाद में आती है अल्पाइन प्रजाति। अच्छा, ऐसा प्रजातियों के लक्षण जो बताया है विस्तार से किसने बताया है? ग्रिफिथ टेलर ने बताया है। तो ग्रिफिथ टेलर की इन्होंने ही जो बांटा है सबसे सर्वमान्य और विस्तार पूर्वक विवरणात्मक अध्ययन पद्धति का सहारा लेकर के उन्होंने दिया है, जो कि एक प्रकार से सभी लोगों ने मान्य भी किया है। अल्पाइन प्रजाति जो हैं चौड़े सिर वाली प्रजाति होती हैं। त्वचा का रंग अल्पाइन प्रजाति के त्वचा का रंग जो होता है हल्का भूरा रंग होता है और सफ़ेद रंग भी होता है। शरीर का कद 156 सेंटीमीटर से लेकर के 165 सेंटीमीटर तक होता है और नाक इनकी पतली होती है अल्पाइन लोगों की। बाल इनके सीधे सीधे होते हैं अल्पाइन प्रजाति के लोगों के। जबड़ा जो होता है इनका सामान्य होता है, जबड़ा जबड़ा जो होता है कोई झुका उका नहीं होता है। खोपड़ी का सूचकांक जो होता है पचासी से लेकर के पचासी मतलब बयासी से पचासी तक होता है। इसके बाद में आता है सातवां प्रजाति जो है वो है मंगोलिक प्रजाति। मंगोलिक प्रजाति लगभग गोल सिर होता है मंगोलिक प्रजातियों का और त्वचा का रंग इनका हल्का भूरा होता है, सफ़ेद भी हो सकता है, पीला भी होता है, ठीक है। सफ़ेद, पीला और हल्का भूरा, ये मंगोलिक प्रजाति का कलर है शरीर का, मतलब चेहरे का। और इसके अलावा त्वचा का रंग जो है वो भी वही होता है जो चेहरे का होता है। शरीर का कद 155 से लेकर के 164 सेंटीमीटर होता है, जो कि सबसे कम आप मान सकते हैं, ठीक है। नाटे होते हैं और नाक इनकी पतली होती है, बाल सीधे और चपटे होते हैं, जबड़ा भीतर की ओर होता है, खोपड़ी का सूचकांक जो होता है 80 से 90, मतलब 85 से 90 के आसपास होता है। तो इस प्रकार से ये मंगोलिक प्रजातियां हैं। तो इस प्रकार से जो ग्रिफिथ टेलर महोदय हैं उनकी परिभाषा भी बड़ी ज़बरदस्त है और उनका जो वर्गीकरण है प्रजातियों का वो भी बड़ा ज़बरदस्त है। तो प्रजातियों का वर्गीकरण आप लोगों ने आज की वीडियो के माध्यम से और प्रजातियों की एक प्रकार से प्रजातियों को लेकर के कौन-कौन सी बातें ध्यान रखनी चाहिए, प्रजातियों का प्रकार, प्रजातियों का वर्गीकरण, सब कुछ आप लोगों ने जान लिया। सारी चीज़ों को मैंने आपको विस्तार से बताने का प्रयास किया। एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दीजिएगा ताकि, अ, टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप इसी प्रकार से पढ़ते रहें। तो इस प्रकार से आप लोगों ने प्रजातियों को समझा। एक बार फिर से मैं बता दूँ कितने प्रकार की जो प्रजातियां हैं मुख्य रूप से जो इन्होंने ग्रिफिथ टेलर ने बताया है। ग्रिफिथ टेलर जो है बालों की बनावट, खोपड़ी सूचकांक और शारीरिक विशेषताओं को ध्यान में रख करके विश्व में 7 प्रजातियों के बारे में बताते हैं जो कि एक प्रकार से इम्पोर्टेंट है। पहला है निग्रेटो प्रजाति, दूसरा है निग्रो प्रजाति, तीसरा है ऑस्ट्रेलियाइड प्रजाति, चौथा है एक प्रकार से भूमध्य सागरीय प्रजाति, ठीक है, पांचवा है नॉर्डिक प्रजाति और जो छठवां प्रजाति है वो है अल्पाइन प्रजाति और सातवां है मंगोलिक प्रजाति। तो ये 7 प्रजातियाँ किसने बताई हैं भैया? ग्रिफिथ टेलर ने बताई हैं और बड़े फेमस भूगोलवेत्ता हैं ग्रिफिथ टेलर, ठीक है। तो इस प्रकार से उन्होंने प्रजातियों के बारे में बताया और मैंने आपको समझाने का प्रयास किया। बाकी विद्वानों ने भी, जैसे हेडन ने बताया, डिक्सन ने बताया, ठीक है, इन लोगों ने बताया, क्रोबर ने बताया, इन सभी लोगों ने भी बताया, इलियट स्मिथ ने बताया, हॉवेले ने बताया, हक्सले ने बताया, ब्लूमैन बेंच ने बताया, इन सभी लोगों ने बताया अपने हिसाब से। लेकिन फिर भी ग्रिफिथ टेलर के ने जो बताया वो ज़बरदस्त है और उनका एक प्रकार से जो विवरण है वो अच्छा प्रतीत होता है। तो इस प्रकार से ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। अब आप लोग बड़े ध्यान से इन चीज़ों को जानने का प्रयास करेंगे। ऑब्जेक्टिव वालों में सूत्र ज़रूर हमेशा पूछा जाता है, ठीक है। बाकी लिखित वालों के लिए तो मैंने आपको पूरा समझाने का प्रयास ही किया। आप लोगों का काम लगभग हो जाना है। बाकी और भी जो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट होंगे उनकी वीडियोज़ मैं देता रहूँगा, ठीक है। धन्यवाद। चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखिएगा, ठीक है। तो दो BA 2nd semester 2023 की परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है Geography का लेक्चर। human geography में मानव प्रजातियों से प्रश्न हमेशा और हमेशा पूछा ही गया है। आपकी बार भी लगभग 10 से 15 नंबर का प्रश्न आने वाला है, तो आप लोगों का एक प्रकार से वो सारा डाउट क्लियर हो गया होगा जो आपके दिमाग में था। अब देखिए ये एकदम से जटिल जो है टॉपिक था तो इसीलिए इसमें थोड़ा कठिनता आपको ज़रूर हुई होगी, याद आपको करना पड़ेगा, लेकिन आप समझ लीजिएगा उसको, दो तीन बार आप समझेंगे। जैसे मंगोलाइड प्रजाति मतलब कि चाइना वाले जो लोग होते हैं वो सब, ठीक है, यानी कि नाटे कद के होते हैं, रंग उनका पीला होता है, मैंने बताया पियर पियर मेघा जैसे होते हैं। तो इस प्रकार से आप अंदाज लीजिएगा। ऐसे जो है वो क्या बोलते हैं, जैसे क्रिस गेल का मैंने बताया था तो वो भाई अफ्रीकन प्रजाति का, तो आप निग्रोइड प्रजाति आप समझ लीजिए उधर का है, तो इस प्रकार से आप समझिएगा, ठीक है। ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति हो गई, तो ये सब जो है ऑस्ट्रेलिया के लोग जो हैं लंबे लंबे होते हैं, तो इस प्रकार से आप उनका, आप तो क्रिकेट अगर देखते होंगे तो कई प्रकार की प्रजातियों को आप लोगों ने देखा होगा। चलिए फिर धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Good night, I love you.